Here is the question. Rutherford's experiment on scattering of alpha particles showed for the first time <coughs> that atom has. Okay, तो रदरफोर्ड अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग जो मेथड था, जहां पर रदरफोर्ड ने क्या किया था, अल्फा पार्टिकल्स को, अल्फा पार्टिकल्स क्या होते हैं, डबली चार्ज हीलियम +2 Nucleus, इन्हें क्या किया था, गोल्ड फॉइल के ऊपर इसने स्ट्राइक करवाया था, ठीक है, गोल्ड के atom के ऊपर स्ट्राइक करवाया था। और यहां पर उसने ये बताया था कि जब अल्फा पार्टिकल यहां पर जब थ्रू आउट गोल्ड atom से पास हो रहा था, तब क्या हुआ कि वो 180 डिग्री पर आउट ऑफ 20,000 में से वन अल्फा पार्टिकल क्या हो चुका था, आउट ऑफ 20,000 में से वन अल्फा पार्टिकल 180 डिग्री एंगल पर क्या हो गया, रिवर्स बैक हो गया। मतलब कि जिस पाथ पे अल्फा पार्टिकल गया उसी पाथ पे क्या हो गया, वो रिवर्स बैक हो गया। तो ये क्यों हुआ? तो यहां पर उसने कंक्लूजन निकाला कि जो इसका सेंटर पोजीशन था, इस atom का जो सेंटर पोजीशन है, अल्फा पार्टिकल पे था पॉजिटिव चार्ज, अल्फा पार्टिकल पे कौन सा चार्ज था, पॉजिटिव चार्ज था, और इस Nucleus के सेंटर में भी क्या प्रेजेंट होगा, पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट होगा। इसकी वजह से क्या हो गया, ये जो अल्फा पार्टिकल है वो थ्रू आउट अपने पाथ पे क्या हो गया, रिवर्स बैक हो गया। मतलब कि गोल्ड का सारा का सारा पॉजिटिव चार्ज कहां पर एग्जिस्ट करता है, उसके सेंटर में एग्जिस्ट करता है। और इसी सेंटर को क्या बोला था उसने, Nucleus बोला था। क्या बोला था, Nucleus बोला था कि एक atom का ओवरऑल पॉजिटिव चार्ज उसके Nucleus में एग्जिस्ट करता है। तो यहां से डिस्कवरी हुई Nucleus की। तो अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग मेथड के थ्रू रदरफोर्ड ने ये बताया था कि atom has a nucleus. Okay, तो option number C is your correct option.